में दया का भाव प्रकट नहीं होगा तब तक आपको परमात्मा की प्राप्ति नहीं होगी। कोई एक लड़का था जो बकरी चराने का काम करता था। उसकी थोड़ा एक ये बात थोड़ा ध्यान से सुनना। बकरी चराने का काम करता था और उसकी माँ उसे एक रोटी देती थी कि ले बेटा दोपहर के टाइम में इसको खा लेना। अब जब रोज वो खाता घर पे चला जाता, रोज वो खाता घर पे चला जाता। एक दिन जैसे ही रोटी खाने बैठा दोपहर की, और एक आदमी आता है कि वो बोला भैया मुझे बहुत भूख लगी है, कुछ खाने को देगा क्या? तो उसने बोला भाई मेरे पास एक रोटी है, एक काम कर आधी तू खा ले आधी मैं खा लेता हूँ। उसने एक रोटी के दो भाग किए और आधी रोटी उसको दे दी, आधी उसने खाई, संतुष्टि कर ली। जब दूसरा दिन हुआ तो दो आदमी आ गए, बोले भैया कुछ खाने को मिलेगा? तो उसने बोला एक रोटी है, हम भाग तीन करते हैं। तीन भाग कर दिए, दो भाग उनको दे दिए, एक भाग खुद ने खा लिया। जब तीसरा दिन हुआ तो तीन लोग आ गए। अब रोटी के कितने भाग हो गए? चार। तीन भाग उनको दे दिया, एक भाग खुद ने खाया। चौथे दिन तो हद हो गई, चार मेंबर आ गए। जैसे ही चार मेंबर आए तो उसने एक विचार किया कि बेचारे चार आदमी है, पांच भाग करेंगे क्या मतलब निकलेगा, एक काम करते हैं चार भाग करके उनको ही दे देता हूं, मैं तो शाम को खा लूंगा। खुद ना खुद भूखा रहा और उनको खिला दिया। तो उसने जाते जाते पूछा कि भाई तुम कौन हो, रोज बढ़ते जाते हो, मुझे एक दिन पहले तो बोल तो मैं एक रोटी और ला सकता हूँ। तो उन्होंने बोला नहीं नहीं हम बताएंगे नहीं हम कौन है। तो एक ने बोला बता दो यार, चार चार दिन इसकी रोटी खाई है। तो जैसे ही बोला कि हम यमदूत हैं। हम कौन है? यमदूत, धरती पे जीवों को लेने के लिए आते हैं। तो उसने बोला भाई एक काम करो ने, मेरी मृत्यु कब लिखी है इतना बता सकते हो क्या? तुम्हें तो पता है तुम्हारी डायरी में होगा। तो उन्होंने बोला नहीं ये नहीं बताएंगे। एक ने बोला चलो बता देते हैं। तो उसने बोला कि चलो, एक ने बोला इस बात को थोड़ा सा डीप में जाके सुनना, ये टाइम पास नहीं है। उसने बोला, एक ने बोला कि चल हम बता लेते हैं, जब तेरी शादी होगी और शादी के दिन तू तेरी पत्नी को लाएगा, तेरी पत्नी ऊपर के कमरे में बैठी रहेगी, जब तू उससे मिलने के लिए जाएगा तो सीढ़ियों पे जाएगा और तीसरा चौथा पगतियां चढ़ते ही थने कालो सांप डस लेला और वहीं तेरी मौत हो जाएगी, तेरी पत्नी से मिलना लिखा नहीं है।
वो भूल गया, वो चला कोई बात नहीं, देखेंगे। आदमी भुलक्कड़ गणो। कोरोना कितो जोरदार आयो, कोरोना ही आउट कर दियो महाराज। इन्हें वास्ते तो कोरोना गयो देश में, क्यों रटे इज्जत तो करे को नहीं लोग, कहीं मतलब बेइज्जती करे महाराज, तो धारे ही को नहीं लोग। तो चला गया बेचारा चुपचाप ही कि चलो यहाँ से फायदा चलने। महाराज एक ध्यान रखना, कोरोना में कितना पेड़ पौधा याद आया। अबे आप लोगों रे किना दिमाग रे माने अड़ी चीज है कि मने चौमासा रे माने दस गोड लगावना, दस नीमड़ा लगाना, दस आंबारा पेड़ लगाना, दस पीपल लगाना, दस बड़ला लगाना, एड़ो कोई दिमाग रे माने प्लान है आपरे? नहीं है तो कोई मतलब नहीं। हमें कौन बचाएंगे? ये पेड़ पौधे बचाएंगे, ध्यान रखना। ये पेड़ पौधे बताएंगे। आपने ध्यान है कि घर रे माने कितो तपे रूखड़ा नीचे जान बैठो न बटे एकदम ठंडी हवा क्यों आवे? क्योंकि वो अपनी खुद दुख देख के आपकी सहायता करता है। तो ज्यादा से ज्यादा पेड़ पौधे लगाओ और पानी को बचाओ। ये लोग अभी मजाक में समझ रहे हैं, राजा राम जी महाराज सौ साल पहला कहो कि पानी बीकेला, तो लोग मजाक मानिया, कई महाराज एड़ी बातों करो, क्योंकि नदियां चलती थी, उनाला में नदियां चलती, जेठ महीना में नदियां चलती, तो लोगों ने परवाह नहीं थी कि पानी बिकने वाला नहीं है। और आज वो सत्य हो गया महाराज, पानी बिक रहा है। तो अब हम कह रहे हैं कि वक्त आने पर ऐसा ताप पड़ेगा महाराज, ऐसा ताप पड़ेगा, ये धरती तांबा वर्णी रह जाएगी, तांबा वर्णी हो जाएगी ये धरती। देखना, जहां देखो लाशों के ढेर मिलेंगे आपको, मरेंगे लोग, बड़े मरेंगे लोग। कारण क्या है? हम पृथ्वी के साथ में बहुत खिलवाड़ कर रहे हैं, बंजर कर दी भूमि को, खेतों रे मानो रूकड़ा बाढ़ दिया, कोई सेवा नहीं करे। अरे जो पेड़ पौधे कर सकते वो दुनिया में कोई नहीं कर सकता। तो महाराज भगवान की कृपा हुई, अब वो टाइम निकल गया, वो तो भूल गया। शादी हुई, बड़े धूमधाम से शादी की और पत्नी ऊपर के रूम में है। जैसे ही मिलने के लिए जा रहा है, चौथा पगतियार माने काला नाग आके बैठ गया। भाई मैं तुझे डसूंगा और तेरी मौत है, तुझे बताया था अपन तू भूल गया। वो बोला भाई मुझे दो मिनट का टाइम दे दे, मेरी पत्नी का चेहरा देखना चाहता हूं और एक बार उसे राम राम करना चाहता हूं कि क्षमा करना, हमारा जोड़ा लिखा नहीं है, इतना तो बोलने दे। बोले एक मिनट का भी टाइम नहीं दे सकता भाई। ये बात कौन सुन रही है? उसकी पत्नी। कि वारे भगवान वाह, मेरे पति मिलने से पहले ही उनकी मौत हो जाएगी। इतने में से जो बारी थी ना, उसके पीछे से आवाज आई कोई रास्ते में से, कोई गर्भवती महिला थी। बोला मुझे सातवां महीना चल रहा है, मेरे गर्भ में बच्चा है, मैं चार दिन से भूखी हूँ, कोई भोजन रहे तो खिला दो भाई, भगवान थारे भलो करी। वह बाई की और मारी माँ मारे साथे भातो भेजियो, जैसे मारा पति मरे तो मैं ही मर जाऊंगा, मारे जीवन का ही करना है। महाराज उसने अपनी साड़ी में वो भातो बांधियो, वह थाली नीची करी और बाई ने क्यों तू जीम ले।
और जैसे ही वो जीमियो, एक निवालो लियो, दो लियो, तीजो लियो, चौथा में कहीं बोली, जा बेटा तुम्हारी आत्मा ने तृप्त करी है, मारी भूख मिटाई, जा बेटा थारो चूड़ो अमर रहे, थारो सुहाग अमर रहे। जैसे ही उसने ये शब्द बोला, यमराज ने तुरंत यमदूत से कांटेक्ट किया कि इसके खाते में अपार पुण्य आ गया है, अब इसकी मौत नहीं हो सकती, इसको नहीं मार सकते। यमदूत बोल रहा है क्या हो गया, एक सेकंड में किसने पुण्य डाल दिया? कि ये तो पता नहीं है भाई, पर पुण्य बोल रहा है यहाँ पे, धर्म बचा लियो। तो महाराज कहवे धरती पड़ियोड़ो बीज उगसी और हाथों दीदोड़ो आडो आवसी। इन्हें वास्ते ध्यान रखजो। मैं आपने एक बहुत बढ़िया बात बताऊं, जद भी आपरा माँ बाप ने आप पया देवो, महाराज थाने हाथा जोड़िए, थोरो हाथ ऊपर नहीं रेवणो, पया हथेली में मेलना और माँ ने कहना ले माँ तारे चाहिए जितना इनमु ले ले, पर मैं ए, इस लायक में नहीं हूँ, मैं तेरा बेटा हूँ, इसलिए मैं तेरे को भाई देंगे तो वो उल्टा हो जाएगा ना, तुम हैवी हो जाओगे। माँ बाप ने कदी पया दो ना तो यूं रखना और उन्होंने यूं पकड़ावना पया, कदी यूं नहीं देना कि लो, ये नहीं होना चाहिए, अशुभ माना गया है। यूं क्योंकि इस दुनिया में अगर सबसे बड़े भगवान है ना, वो हमारे माता पिता है। माता पिता से बढ़कर दुनिया में कोई भगवान नहीं है। आप मानते हो, आपकी थिंकिंग है, नहीं तो भगवान है हमारे पेरेंट्स, हमारे माता पिता है ना, वो हमारे ईश्वर होते हैं। अरे उन, उन्होंने काया मत बालो। एक चेलो गयो गुरुजी कने, गुरुजी ने जान के गुरुजी मैंने सुना है कि आप स्वर्ग और नरक का दर्शन करवाते हो। गुरुजी ने बोला हाँ करवाता हूँ, मैं स्वर्ग लोक के भी दर्शन कराता हूँ, मैं नरक लोक के भी दर्शन कराता हूँ। तो वो क्यों गुरुजी मारी स्वर्ग और नरक देखना है, मनी तो बता लो। क्यों बेटा रुक, आठ दस दिन रुक मेरे पास में। जैसे ही रुका पंद्रह दिन हो गया, बोला गुरुजी बताओ ना नरक कहाँ है स्वर्ग कहाँ है, मेरे को लेट हो रहा हूँ, मेरे परिवार है। तो गुरुजी बोले चल मेरे साथ में। जैसे ही गए, एक गांव में, एक शहर में बढ़िया बिल्डिंग बनी हुई, कितने पांच मंजिला, और सारी सुविधाएं, वीआईपी कार, बीएमडब्ल्यू, फॉर्च्यूनर, अच्छी अच्छी गाड़ियां, नीचे पूरी कार कार भरी है। जैसे फर्स्ट फ्लोर में गए, बढ़िया बोर्ड मारा हुआ, बढ़िया गेट लगा हुआ। सेकंड फ्लोर में गए, बढ़िया गेट लगा हुआ। थर्ड में गए, फ्लोर में बहुत अच्छी वीआईपी व्यवस्था। चौथे में गए, जैसे ही पांचवी मंजिल पे छत पे गए, एक पत्थरा वालो कमरो बनियोड़ो, पंखो ही नहीं लागोड़ो और टूटोड़ो मोचो और खाने पीने की कोई व्यवस्था नहीं। बटे डोकरा डोकरी बैठा, बूढ़े माँ बाप बैठे। वहां पे लेके गए, वहां पे जाके डोकरा डोकरी ने पूछियो की कर हो? कि भावजी चार चार बेटा है पण आज नहीं रे बराबर है, मोने कोई टेम माथे पानी पावे नहीं, टेम माथे मोने रोटी देवे नहीं, भूल भरम में कटे कोई देवे सड़ियो गलियो तो लाइन दे देवे। मैं भगवान ने कदी रा मौत मांगे रिया, पण मोने मौत नसीब में नहीं है। भगवान गुरुदेव इतनी कृपा कर दो कि हम दोनों को मृत्यु आ जाए, बस ऐसी औलाद रो मुंडो देखणू पहला मने मौत आ जावे। इतो देख अने गुरुजी आंखें में आंसू आ गया, पाछा नीचा उतरिया। वे चार ही बेटा बहू खूब बुलाया गुरुजी ने, अपन मायने पग नहीं धरियो।
थोड़ी दस बारह गली छोड़ के आगे गए, एक पांच मंजिला बिल्डिंग बनी हुई, फर्स्ट फ्लोर, वो नीचे ग्राउंड फ्लोर में बहुत सारी गाड़ियां, पर फर्स्ट फ्लोर में जैसे ही गए डोकरा डोकरी बैठा, आलीशान व्यवस्थाएं। और जैसे ही गुरुजी में प्रवेश करियो, खाली डोकरा डोकरी तो क्यों बेटा बेटी सारे दौड़ के अंदर आ गए और बोला हाँ पापा हाँ मम्मी आदेश कीजिए। बोला गुरुजी आए उनका स्वागत करो। गुरुजी ने आदर भाव दियो। पछे डोकरा डोकरी ने पूछ्यो कि थोरे की करो? कि भगवान मारा जड़ी बिदनिया सबने देवे, मारा जड़ा बेटा सबने देवे, मारा जड़ा पोता पोतियां सबने देवे, मैं तो गुरुजी घना सुखी हूँ। ये परमात्मा मारा बेटा घना बढ़िया है, मारी बेटियां घनी बढ़िया, मारी बिदनियां घनी बढ़िया, मारी खूब सेवा करे। एक ने हेलो पाड़ो चारू दौड़ न आवे। उन टेम रे मायने बटू निकल पाछा निकल गा। अब चेलो वटे गयो, दो दिन दियो के गुरुजी मने स्वर्ग नरक रा दर्शन कदी करावो। क्यों रे गेला परसों कहीं कराया थने? परसों पहली बिल्डिंग में गया, माँ बाप दुखी था ने बेटा सुखी था, वो था नरक लोग। और दूसरी बिल्डिंग में गया जटे माँ बाप सुखी था और सब बेटा बेटी सुखी था, वो था स्वर्ग लोक। एक बात रो ध्यान रखजो, आपरी सबो मोटी कमाई कहीं है, आपके बच्चों की डिग्री नहीं, आपके बच्चों के संस्कार। पापा एक हेलो पाड़े बेटा ने के बेटा, बेटो आइन तुरंत ऊबो रह जावे। उन टेम होचनो दुनिया की सारी एफडी मेरे पास में। मम्मी हेलो पाड़े बेटी ने कि बेटी दौड़ आइन मम्मी ने के हाँ मम्मी बोलो कहीं आदेश है। उन टाइम कहजो मारे दुनिया रो सारो गहणो मारे कने, क्योंकि मारी बेटी एड़ी है, एक आवाज रे माने मारे कने दौड़ ना आवे। आजकल तो बेटियां ने हेलो पाड़ो तो कहेंगे please mom not disturb me. वाह वाह बजाओ बजाओ बजाओ, तुम ताली बजाओ, मजा आएगा। इन्हें वास्ते पढ़ाई कराई, इन्हें वास्ते कॉलेज भेजिया, इन्हें वास्ते शिक्षा दी। अरे शिक्षा रे साथे संस्कार नहीं देवला तो एक ध्यान रखजो, थारो अंतिम संस्कार ऑनलाइन वेला महाराज। ये कड़वा सत्य बोलते हैं और होना शुरू हो गया है। एडी औलाद कामरी को नहीं जो ऑनलाइन आपरो माँ बाप रो अंतिम संस्कार आप कराए कि लकड़ा ले लो, ये ले लो, ऑनलाइन पैसे कर देते हैं। एक पिता अपनी जिंदगी पूरी खराब कर दी और बेटों ने पढ़ाया, हाचा पढ़ाया, हाचा पढ़ाया, मजदूरी करी, बड़ी करता और पढ़ाए बच्चों ने विदेश भेजिया। वे बड़ा राजी रिया, मारा बेटा विदेश गया, लो लड्डू खाओ, मारा बेटा विदेश गया, लो लड्डू खाओ। एक ज्ञानी आदमी क्यों रे लड्डू मत खवाओ न पछतावो, थोड़ा बेटा विदेश गया है, घणो फोड़ो पड़ी। वो क्या नहीं पड़े, मने ढाई मारा बेटा विदेश गया, चलो विदेश गया, गया जो को गया वे तो पासा ही नहीं आया। अबे वानी माँ कह रहे बेटा अबे तो आवो रे दस साल होगी, वटू कह मने छुट्टी नहीं मिले माँ। अब माँ तो माँ रेवे, औलाद बिना माँ मर जाया करे। माँ आखिर में परेशान रे अने आपरा शरीर रो त्याग कर दियो, क्योंकि बच्चा आया को नहीं। माँ बस रोज देखती गटनू गाड़ी में उतरे, आ गाड़ी मारे बेटा री रेला, इन गाड़ी में मारो बेटो आवेला। यूं करता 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 मारी आंखें आंधी रहेगी। आखिर में डोकरी प्राण त्याग दियो कि अबे कोई आशा नहीं है। अब महाराज अब एक बेटो आयो, पिताजी फोन करियो भाई कि थारी माँ मर गई है, तो एक बेटो आयो पूछ्यो, मैंने क्यों थारो दूसरो भाई कटे, अरे वो कद आई अंतिम संस्कार करनो। तो वो नीचो नाल क्यों पिताजी नाराज मत रहीजो, मारो भाई कयो है कि इस बार माँ मर गई है, इस बार तू चला जा, जब बाप मर जाएगा तो मैं चला जाऊंगा। इतना नाम लिया, पिता के पैरों तले जमीन खिसक गई, ली अपनी रिवॉल्वर ठोक दी खोपड़ी में और बोल दिया तेरा बाप भी मर गया, बुला दे तेरी भाई को। अरे ऐसी औलाद का मुंह देखने से तो बढ़िया है कि हमें पहले ही सुलटारा हो जाना चाहिए। अरे आज कितने दुखी है आप, है ना, सच में कई लोग है ना जितना दुखी आपरी औलाद है ना, इतना दुखी किनो नहीं है, ये ध्यान रखजो। क्योंकि महाराज आपके पास सब कुछ है, माया है, धन है, दौलत है, पर घर में शांति नहीं है। और मैंने सबसे बड़ा मंदिर मानता हूँ जिन घर में क्लेश नहीं है, पत्नी पति को देखकर खुश हो जाए और पति पत्नी को देखकर खुश हो जाए, उससे बड़ी एफडी एफसी, उससे बड़ी दौलत दुनिया में कुछ भी नहीं है। परंतु महाराज कांटा इतना गुण मिलावे तो ही वे तो छत्तीस रो आंकड़ो मिलियोड़ो रेवे। राम जाने। माता बहनों ध्यान राखजो, कदी भी छोटी मोटी कोई प्रॉब्लम रेवे आप पियर में नहीं पहुंचावनी, वो ध्यान रखनो, वो आपरो बड़ो सिस्टम है। और बहू और बेटी में जो अंतर मानते हैं उसके घर में कभी शांति नहीं हो सकती। बेटी ने तो अच्छो आदर देवे और बहू री कदर नहीं करे तो उन घर में कभी शांति तो वे नहीं सके, हो नहीं सकता, संभव नहीं है। क्योंकि दो देखना बंद कर दो, बहू कौन और बेटी कौन। बेटी ही बहू है और जो बेटी है वो हमारी बेटी तो है, एक गई दूसरी आई, पर हाँ हमारी बेटी एक हाँ मतलब बहू थी तो सासू माँ ने कॉल की अपनी बेटी को कि बेटा जल्दी आजा, दिवाली रो पूजन थारा हाथों करावनो है, तू आजा जल्दी से। तो वो बोली मम्मी मैं दोपहर बाद में आ जाऊंगी। तो वह बीदनी की मम्मी मैं भी सारा काम करके मेरे पियर जाऊं क्या? बोले चुप रह जा, तू बड़ जान कहीं करी, थार दिमाग खराब है कहीं, अटे काम की तो पड़ी हो, काम कौन करी? बोले मम्मी तुम्हारी बेटी आ रही तो मुझे भी तो भेजो। अरे मारी बेटी तो छो आवती, थने नहीं जावनो, मैं कह दियो थने, बट जान कहीं करी बटे। बेचारी क्यों चलो भाई क्या करे। अब महाराज ज्यों अब मम्मी गई मार्केट में, दिवाली का टाइम था, बढ़िया ब्रांडेड कंपनी की छह गिलास खरीद के लाई, वीआईपी गिलास लाके टी टेबल पे रखा। और थोड़ी देर में बेटी आई, बेटी तो बावली रियोड़ी, जो वो टेबल तो दिखियो को नहीं, मम्मी दिखी जो दे बचीड़ बचीड़ खायो के छह रा छह गिलास टूट गा, छह गिलास टूट गया। अब मम्मी कहे कि अरे बेटा कोई बात नहीं, दिवाली रा कांच टूटा, शुभ है, शुभ शुभ, कोई दिक्कत नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं। थारे तो नहीं लगी बेटा? कि मम्मी मेरे को तो नहीं लगे, तेरे कांच टूट गए, तेरे गिलास, अरे टूटने दे तू गिलास, तेरे को तो नहीं लगे, बैठ यहाँ पे बैठ, कैसी तू? कि मैं अच्छी हूँ। अब महाराज भी ने कहीं के मतलब बहू ने के बहू दो कप चाय बना के लेके आ। अब जना कितना घर में तीन, चाय कितनी बनाओ? दो कप। अब बीदनी क्यों अपन अकाउंट में नाम निकल गो कहीं, तो बीदनी कहीं थोड़ो कमीशन मारियो, थोड़ी आधा कप चाय ज्यादा बना ली, क्यों छान छाने पी लो, यूं तो पीउण दे को नहीं, यूं तो पीउण दे को नहीं, डोकरी पासे काट दे आंगली घाल पासे, याड़ी खराब महाराज हाउ जी। तो वा बेचारी ज्यूं चाय ली पण मैंने करम ही खोटा, बच्ची रा करम ही जड़ा हाउ बुआ बेटी ने माँ तो चाय पी रही, वा ज्यूं हाथ में कप लियो अने वो छूट गो, चाय गई न कप टूट गो। अने क्या हाउ जी बे भीमरिया एड़ा कप थारे बाप रे घरे देखिया, एड़ा सोफा सेट थारे घरे देखिया, वो यूं करियो यूं करियो यूं करियो, अने बेटी हूं छह गिलास ब्रांडेड कंपनी रा टूट गा। बेटी ने तो कहीं के सूप है और बहू से एक गिलास टूट गया, पूरो घर माथे ले लियो। मोरे कने कई लोग आवे कि महाराज ओ मारो बेटा न बहू री कुंडली है ए मिलाओ, नमो जोड़ो मिले कि नहीं मिले। मो वणो ने एक ही कहो बेटा न बहू री तो कुंडली घणी जोरदार मिले, अनो हाउ बुआरी मिलाओ, अनो हाउ बुआरी मिल गई तो थोरो घर स्वर्ग बन जावेला, अनो हाउ बुआरी कुंडली नहीं मिली तो पछे थोरो घर नरक लोक बन जावेला। और हकीकत में वही है महाराज, हकीकत में वही है, अगर सासू माँ बन जाए और बहू बेटी बन जाए तो ये घर स्वर्ग बन सकता है। पर नहीं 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 नहीं, ईगो आपका अहंकार मरवा देगा आपको। क्या करे महाराज, दो देखना बंद करो। अब थाने विनती है, बीदणी ने कदी बीदणी मत मानजो, बेटी मानजो। थोर घर में यूं खुशी रह जाला। एक जी जी एक बहुत बढ़िया उपाय आ, आ, मुझे याद आ गया। आपको बहुत ज्यादा पैसा चाहिए, बहुत ज्यादा पैसा चाहिए, मेरे पास एक बहुत बड़ा एक प्रयोग है, कर सकते हो आप। सच में मैं, मैं मजाक नहीं कर रहा हूं, मुझे तो चाहिए नहीं, जिनको चाहिए मैं बता देता हूं। एक ही बढ़िया उपाय है, जद भी आपरा ननद बाई सा घरे आवे मुंडो नहीं बिगाड़नो। ननद बाई सा आई मुंडो बिगड़ गयो, लक्ष्मी आउट, सीधा हिसाब। एक होती भाभी, एक होती भाभी माँ। भाभी और भाभी माँ में अंतर क्या है? जैसे बाई जी रे मामे रो भरनो, तो भाभी माँ क्या करेगी? पतिदेव अगर पांच तोला सोनो खरीदे ना, तो भाभी माँ बोलेगी चार तोला और बढ़ाओ, कम नहीं पड़े, हुआ नहीं दियोड़ो कम नहीं पड़े, इन्हें अच्छी ड्रेस लो, अच्छे मामेरो ले जाओ, दस लाख है, वह बोले इक्कीस लाख रखो थाली में, मना नहीं करना। भाभी माँ बढ़वाती है, भाभी माँ मैं बढ़वाती है। और भाभी रह को कहीं करे, हाथ रो हाडी तीन कराई छोड़े कि मारो नाम फलोण की ध्यान रखजो। भाभी कटवा देती है, भाभी माँ बढ़वा देती है। भाभी माँ कई कई मैंने देखा है, मैंने देखा है, मैं घर गिनता हूं ना तो कई कई बहनें कहती है कि हमारी भाभी है ना गुरुजी इतनी अच्छी है ना, हमारी माँ मर गई पर हमें याद ही नहीं आने देती कि हमारी माँ दुनिया में नहीं है, हमारी माँ के जैसी जैसी हमारी भाभी मिल गई, इसलिए हमें पीयर में बहुत अच्छा लगता है। और नहीं जाते ना क्या हुआ, एक भाभी ने अपने पति को बोला कि अरे तुम्हारी बहन को फोन करो ना जल्दी, कब आ रही राखी बांधने के लिए, जल्दी आ जाए, मुझे भी मेरे गांव जाना है, मेरे भी भैया को राखी बांधनी है। तो पति बोला तू रोज तो मेरी बहन के आने में खुशी मनाती है और आज तू अटपटी क्यों बोल रही? अरे मैंने बोला ना, बोल दो उसको जल्दी आए, राखी बांधे और काम खत्म करे, मेरे को जाना है। और पति बोला ऐसा व्यवहार तो तूने कभी किया ही नहीं मेरी बहन के साथ में, इस बार ऐसे क्यों बोल रही तू? क्या चुप रहो, मैंने बोल दिया ना, तुम्हारी बहन को बुलाओ, पहले वो फ्री हो जाए फिर मैं जाती हूँ। जब बहन को बार बार कॉल किया तो बहन बोल रही मैं आ रही हूँ, आ रही हूँ, आ रही हूँ। तो बहन आई तो भाई ने पूछा कि थोड़ा ध्यान से सुना, भाई ने पूछा बहन इतना लेट क्यों हो गई? तो उसने क्या बोला, भैया मैं ऑटो रिक्शा में आई ना इसलिए लेट हो गई। अरे बहन तेरी कार कहाँ गई? क्या कार सर्विस में गई भैया। अरे तो जीजाजी की कार थी ना, कि वो भी सर्विस में गई है, इसीलिए मैं ऑटो रिक्शा में आई। तब भाभी बोल पड़ी कि भाई जी मैंने एक बात बताओ कि आप हमें अपना मानते हो कि पराया मानते हो, इसका जवाब दे दो आप। तो ननद भाई साहब कहे कहीं कि भाभी मैंने कब आपको पराया माना, मैंने हमेशा अपना माना। कि नहीं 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 नहीं, गलत बात, आप हमें अपना नहीं मानते। कि भाभी मैं अपना मानती हूं, आप मेरे लिए भगवान हो। कि नहीं ऐसा नहीं मानते। वो अंदर गई भाभी और एक फाइल लाती है और अपने पति को देती है कि राखी बंधवा दी, हाँ ये फाइल दे दो अपनी बहन को गिफ्ट में। बोले फाइल में क्या है? कि खोल के देखो। जैसे ही खोला तो बहन के मकान के कागज थे, मकान की प्रॉपर्टी के जो कागज थे उसमें। बोले ये कागज तेरे पास में कहाँ आए, कैसे आए? कि मैं इसीलिए तो बोल रही हूं ना कि तुम्हारी बहन अपना नहीं मानती, मुझे पराया मान लिया, इसलिए यहाँ चोट लगी मुझे। अरे भाई साहब मैं कहीं कमी रखी थोड़े, ये झूठ बोल रही है आपकी बहन, कोई कार सर्विस में नहीं गई, कोई इनकी कार सर्विस में नहीं गई, इनके सारी गाड़ियां बिक चुकी है, इनका देवाला घोषित हो गया है। और ये जो फाइल है ना, मैं जिस बैंक में नौकरी करती हूँ, मेरी सहेली ने बताया कि तुम्हारी ननद बाई से आई थी और मकान को गिरवे रख के गई है। जैसे ही मुझे पता चला मैंने मेरी सारी एफडियां तोड़वा दी और मेरे बाई जी के घर को छुड़वा के वापस ला के दिया। ये अपना मानती तो मुझे बताती, भाभी मैं प्रॉब्लम में हूँ, भाभी मैं समस्या में हूँ, कैसे डायरेक्ट बैंक में घर मान लिया, तुम्हारी भाभी जिंदा है अभी, ऐसा कभी नहीं करोगे। एकदम ननद बाई सर ने अमरेश आई गला में जाए छाती में लान कि भाभी मैं ऐसा नहीं जान सकी, मारी भाभी मने इतो प्रेम करे, मने इतनी चावे, मने मतलब जानू ज्यादा प्यार करे। तो ऐसी भी भाभियां होती है। बोलो राधे। तो अच्छो मामेरो भरो पक्को હું हाथ करन बोलो थोर न्याल कर दे मारा। देखो थोरे ननद भाई सा देख तारे मारे भाभी હું हाथ करे कि नहीं करे, करो का नहीं थारे सब रे ननद भाई सारे। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपको।